हाई मैं जिगर पंचाल और आज हम बात करेंगे मुजिकल इंटलिगेंस संगित की प्रतीबा अगर यह प्रतीबा हमारे अंदर अच्छी है तो संगित को सोच सकते हैं उसकी जो गून होती है इसको हम पैचान सकते और ऐसा नहीं कि यह प्रतीबा सिफ मुजिक बजाने में या कुछ गाने में यूज होती है अगर यह इसकी अगर अंदर अच्छी है तो हम एक रिदम काम कर सकते हैं इसके ऐग्जंपल देखे तो जिसे लटा मंगेशकर फिर माइकल जैक्सन यार रहमा इनकी musical intelligence इतनी अच्छी है कि एक विल में बहुत ही अच्छी से काम कर रहे है अगर यह skill हमारे अंदर अच्छी है तो हम यह career जैसे musical, music player में हम अच्छा जा सकते हैं, music teacher हम अच्छा बन सकते हैं, therapist, music के therapist चलते हैं, जगर वो बीमारी हैं तो music play करके हम वो बीमारी में से healing ने सक साथ साथ में soundtrack को हम अच्छा कर सकते हैं, उसमें जा सकते हैं, song को write करना, गाना गाना, sound engineering अभी नया concept आया engineering में, कि sound के साथ हम कहल सकते हैं, उसको कम ज्यादा उसको तोड मुरोल करके अच्छा उसको बना सकते हैं, साथ साथ में हम अच्छी singer, dancer, composer भी बन सकते हैं, अगर य सिमनियों थे, जैसे तुल सिदा सिदे बहुत अच्छी दोहे लिखते थे, स्लोक चंद लिखते थे, तो वो भी एक लए में, बासा में एक लए में, एक रिदम में वो लिखे जाते हैं, तो अगर ये skill जाता है, तो हम अच्छे writer भी बन सकते हैं, धून में अमरी बात को ल सकते हैं, आगर ये skill हमारे अंदर कच्छी ये कम है, तो हम क्या कर सकते है, तो analysis करना है, अगर ये गाम है, तो हम कुछ musical instrument हम सिख सकते हैं, जिसे piano, guitar, उनके हम class करें, साथ साथ में music हम सुन सकते हैं, अगर कुछ नहीं आ है, तो हम गाना गा सकते हैं, वाधरूम ऑन से पन सक ताके हम उसके साथ गाना गाएंगे, रिदम में गाना गाने की हम प्रैक्टिस करेंगे, तो ये skill हमारे इंदर बढ़ेगी और music के साथ हम बहुत ही अच्छा deal कर पाएंगे और ये प्रतीबा हमारी career में हमें बहुत काम गाएंगे, तो हम फिर से मिलेंगे multiple intelligence speaking उसके प्रतीब के साथ, thank you.